नमस्कार हुमारे खास खारिक्रम लोगतंत्र में आप सभी का स्वागत है आपके साथ मैं हूँ घंश्या मुपाथ्याए पश्चिम बंगाल में सियासी घमासार मचा है ममता बेनर जी फिर से हैट्रिक लगाने के लिए जी जान से जुटी है तो वहीं बीजेपी भी सत्ता में आने के लिए पूरी ताकत छोक रही है चुनावी रैलियू में यो तो तमाम मुद्दे उठाए जा रहे हैं लेकिन सबसे एहम मुद्दा चो बंगाल की सियासत को सबसे ज्यादा प्रभावित कर रहा है वो है अपराथ कानून विवस्था बीजेपी लगातार प्रदेश में बढ़ते अपराथ राज़ितिक हत्याओ को लेकर ममता सरकार को घेर रही है आज भी कूच बिहार में ग्रीह मंतरी अमित्चा ने आरोप लगाया कि ममता राज़ में बंगाल अपराधो में नमबर वन है इस बीच पश्चिप बंगाल की राज़िपाल जगदीब धंकर के बयान से भी सूबे की सियासत गर्मा गई है दंकर ने एक बयार में कहा कि ममता सरकार में इतना डर है कि लोग डर के मारे इसकी चर्चा तक नहीं करते बंगाल में इमर्जिन्सी जैसे हालात हैं वैसे पिछले काफी वक्त से बंगाल में राज़नितिक हत्याओं का ग्राफ तेजी से बढ़ा है इन हत्याओं को लेकर वार पर अटवार भी होता रहा है सवाल ये कि क्या वाकई राजी का शासन सम्विधान और कानून के शासन से परे जा रहा है या अपराद और कानून विवस्ता का मुद्धा महज सियासी फसल काटने के लिए उठाया जा रहा है क्या है हकिकत आज कर इंगे परता लेकिन उससे पहले इस रिपोर्ट का आपको दिखाते हैं पश्चिम बंगाल में सियासी घमासान एमसी बीजेपी में वार पलटवार पश्चिम बंगाल में सत्ता के लिए सियासी जंग छड़ी है बंगाल में भगवा फैराने के लिए बीजेपी ने पूरी ताक छोग दी है ममता भी डटी है, अड़ी है इस बीच राजिपाल जगदीब धंकड के एक बयान ने सूबे की सियासत को और गर्मा दिया है राजिपाल जगदीब धंकड ने ममता सरकार पर गंभीर आरोप लगाये हैं एक बयान में राजिपाल धंकड ने कहा राजि का शासन समविधान और कानून के शासन से परे जा रहा है राजि में इतना डर है कि कोई डर के मारे इस डर की भी चर्चा नहीं करता ये गवर्नर से बहतर कोई नहीं जानता राज़ी में इमर्जेंसी जैसे हालात हैं मीडिया, बिरुक्रेसी सब भी ढरे हुए हैं कभी नमबर एक राज़ी रह बंगाल आज रोज़गार, उद्योग सब में पिछल गया है राज़पार जगदीब धनकड ने राज़ी में राज़ीपाल की भूमी का पर भी बयान दिया उन्होंने कहा गवर्नर किसी राज़ी में समिधान के शासन की रक्षा करता है मैंने कभी भी समिधान की लक्षमन रेखा का उलंगन नहीं किया मैंने भारतिय सम्विधान के एक-एक शब्द का पालन किया है हमारा काम ब्यूरोक्रेसी के राजनिती करण को रोकना है राजिपाल जगदीब धंकर के बायान के बाद टीमसी ने भी परटवार किया टीमसी सांसद सौकर्ट रोहन कहा कि गवर्नर को इस तरह की बयान बाजी नहीं करनी चाहिए सम्विधानिक पद पर बैठने के बाद इस तरह की टिपणी नहीं की जानी चाहिए वहीं टीमसी के वरिष नेता और पूर मंत्री मदन मित्रा ने कहा कि राजिपाल को इस समय राजी से वापस भेज दिया जाना चाहिए राजिपाल जगदीब धनकर ने ममता सरकार को कटगरे में खड़ा किया तो कूच बिहार में ग्री मंत्री अमित्शाह ने ममता बेनर जी पर हमला बोला उन्होंने कहा कि ममता राज में बंगाल अपराधू में नंबर वन है टेमसी कार्यकरता बीजेपी कार्यकरताओं पर हमले करते हैं लेकिन ममता उन्हें जेल नहीं भेजती हम उन्हें जेल भेजेंगे यह बंगाल को और उसकी कानून और विरोस्ता को ममता दिदी ने खराब करकर रखती है आप नमबर वन किसमे हो महिलाव पर अत्याचार हत्या हत्या के प्रयास रागदी घत्या इस प्रकार के कामों में बंगाल को नमबर वन कर दिया है राज्यतिक हिंसा को लेकर ममता बेनर्ट जी पहले भी विरोध्यों की निशाने पर रही हैं हाला कि हिंसा को लेकर आरोप दोनों तरफ से लगते रहे हैं राश्टे अपराद रिकॉर्ड ब्यूरो की रिपोर्ट क्राइम इन इंडिया 2018 के मताबिक परश्चिम मंगाल में 2018 में सबसे ज्यादा राजनितिक हत्याएं होई 54 राजनितिक हत्याओं में से 12 सिर्फ परश्चिम मंगाल में होई बिहार में 9 और महराष्ट में 7 लोगों की राजनितिक हत्याएं होई वैसे 2020 में हालही में हुई राजनितिक हत्याओं की बात करें तो 2 नवंबर को नदिया में बीजेपी कारेकरता की हत्या आठ दिसम्मर को नधिया में एक टीमसी कारिकर्टा की हत्या की गई आकड़े बताने के लिए काफी है कि पश्चिम बंगाल की सियासत रक्त रंजित हो चुकी है बीजेपी ममता सरकार को जिम्मेदा ठहराती है तो ममता बनर जी बीजेपी पर ठीक राप फोड़ती है सवाल है कि ममता सरकार में डर का राज है डर की वजह से वहाँ चर्चा तक नहीं होती बहरार राडियो में अब राद अब सियासी असलह बन चुका है बीरो रिपोर्ट एपियन तो आज बात होगी पश्चिम मंगाल की सियासत की बात होगी गवर्नर साहब की उस बयान की जिसमें वो कहते हैं कि प्रदेश में एमर्जेंसी के अहलात है बात होगी बीजेपी की परिवर्तन यात्रा की भी और इन तमाम मुद्दों पर बात चीज़ करने के लिए मेरे साथ बेहत खास महमानों का खास पैनल जुड रहा है परिशे मैं आपका करा दू मेरे साथ भासकर घोश जुड रहे हैं और इस और इशारा करना कि प्रदेश में इमर्जेंसी के हालात हैं ये संकेत किस और दिये गए असल में क्या ऐसाई बीजेपी को भी लगता है बासकर जी आवाज मिल रही है बासकर घोश से बात करने की कोशिश करेंगे सौमित घोश भी मेरे साथ जुड़े वे सौमित असल मैं आपसे ये जाना चाहता हूँ ममता बिनर्ची को जब हम देखते हैं तो उनका करियर वाकई चुनोतियों से भरा रहा और अकसर और आम तोर पे वो सारी चुनोतियों को पार करती हुई दिखाई देती है लेकिर इस बार बीजेपी की बड़ी चुनोती परिशान करने वाली है क्या पहले तो मैं जाता हूँ पहले बाद यह है कि मैं यह कहना चाहता हूँ बत्के जंटा पाठी पशीमांगाल में प्लिटक्तर रहा है अपने सवाव पे उठा है कि इसे मैंता बैनाची के लिए कितने चिनोति होगे भर्री जंटापाठी मैं देत्ज़िक होगे है मैंता बैनाची उसे स्ट्टवाइटर कुचे… और काम की बभीतिस्ते ही पश्रीमंगाल के जनने का दोध जालपे हैं अगर धे जीतने ही तोजय के पश्रीमंगाल के सरकार fishermen da pada 10 साल में अगर को मियाद है Himself our State के इस सभी पश्री मुट्लुदीन्हान सब्सक्राइब कर दिया जाता है करोड़ बच्चों को साइकल दिया गया है पिष्टे 10 साल में तो ऐसे बहुत सारे स्टीम जो पेनी के शियल्ड पीड़ी हमारी जन्ता को प्षी मंगाल की जन्ता को हर घर में उनको मिला है तो मैं यही कहना चाहूंगा कि जो इतने भी सब्सक्राइब से सब्गरे में बజभके अपनी नग temporizing Não के आम की प्रदेश के अधरी हो सकता है ठीक है लेकिन गवर्नर जो कि समविधानीा बैठे बैठे हैं वह प्रदेश के हालात को लेकर चिंता जाहिर करतें वो कह रहे हैं कि असल में इस प्रदेश में एमर्जिंसी के हार आते हैं लोग डरते हैं और इतना डरते हैं कि उस डर के बारे में डर से बोलते भी नहीं है मैंने सुना है आज कर्दी जन का चीज ने जो ही बात किया है ये बात उसने इस पर पहली बार नहीं किया है ये आपको याद दिलाना चाहता हूँ जिस दीन पे वो इस स्टेट का गर्विनल करने हैं उस दीन से वो हमारी सरकार की खिलाफ बहुत सरे बात करते हैं उनसे हमरा प्लियम का मिकिंग भी हुआ है लेकिन इसके कोई उसको तो शायद जिस्टिक में जाना चाहिए जो रूरल एडिया से वह आपट जाना चाहिए उन अगर मैं जब्सी खंकर की सरको मैं अनुरूद करना चाहता हूँ कि आप प्लीज स्टिक मंगाल की जो गाउ है जो मुशित अबाब है मालडा है जो आपकी सरकार सिर गाउं तक के लिए बनी है टीमसी सिर गाउं के लिए अर्बन एरिया की जिमेदारी किसकी होगी अगर अ इसा हालात है अगर आप यह कह रहे हैं कि सर्व गाहूं देखिये नहीं नहीं मैं ऐसा बिलकुल नहीं कहना चाहता हूँ कि आर्बन एरिया लेकिन जो कलकता में रहता है जो पस्ट्री मंगाल में जो तरह जानने लिए इसा एक माँ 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 मतलब कुलकटा कुलकटा इस लेकिन अगर आपको पस्ट्री मंगाल का हालात करना है राजिपाल को पस्ट्री मंगाल के गाओं के बारे में जानकारी नहीं है सर वो भी अर्बन एरिया के गवर्नर नहीं है ना वो पूरे पस्ट्री मंगाल के गवर्नर है कि पर आप भी जाज गवन से नहीं और फिर जो भी वर्टप में दिया जाता है जो कुछ मेडिया वाले ने प्रेट कर रहे हैं उसके बाहर जाके आप खुड जाएए आप पश्ची मंगल की कोई भी जिला में चला जाएए और आप उन लोगों से खुड बात कीजिए आप त अब बढ़ गए कि अब प्रदेश की लोग डरने लगे कैसे समझे इस स्टेटमेंट को गवशनेर साब की अब को इसको करता है उसको कि क्या हो जाएगा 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 जो दो है अब दो है कि हम कर अब दो अनौन दो है कि अब उसके बात पूरी करेंगा मेपने साथियों रुखने दो ही इस न इस तुडियो में क्यों इस न की जाएगी नौन आग पूरी करीगा मैं अपने साथियों फोड़बैक ज्यादा कर दें इस तुडियों में क्योंकि आवाज audible नहीं हुपा रही है थोड़ा से ज्यादा बढ़ा है अपनी बात पूरी करिये आप जरूर भाई जरूर जरूर जी बोलिए आपके आवाज मुस्तक्त सही तरीके से नहीं आपा रही है अजमल खान मेरे साथ जुड़े है खान साथ असल में आपको प्रदेश की स्थिती को देखके कैसा लगता है क्या माल लिया जाए कि बीजेपी और फ्रंट फूट पे आ गई है और सारी चीज़े बीजेपी अपने हिसाब से चाहती है और जो टागेट उसने सेट किया है दोसों का प्रदेश को लेके उसको पान करें वो सेंटल गॉर्मेंट के रुपोर्ट करें जो कांसिजूशनल एक्षेन है वो एक्षेन करा है जब तो बात हुई अग्यूंकि ये एलेक्षन फोले दिन बागी है तो गवर्नर साफ बीजेपी का परचार कर रहे हैं इसमें कौन सी दो बात है यहां भी गवर्नर बी तो आप कहरे हैं कि ममता के राज में सब कुस ठीक चल रहा है नहीं मैं यह नहीं कर रहा हूं अच्छा जो कुछ गवर्नर को है जिए जा स्देट्यूसनल एफार्टी करना चाहिए वो नहीं कर रहे हैं पच्छ बंदाल के हालात खराब है वो दूसी बात है तो वही हालात विज्देंट आपने सुनाएं वो इमेर्येंटी लाइट सेक्रेशन है ओधियर आप दोनों चीजे एक साथ कह रहें हैं अजमल भाई आप एक तरफ मान रहें कि बंगाल के हराँ खराब हैं लेकिंद दूसरी टरफ़ गवबनर साब कर कहते हैं पिर आप कि एसा नहीं है सब दोनों चीजदे का चैन्न यहीं से इसलिए उनकी बास और वहाँ वह पर है तो उनकी को की कर है तो वहाँ पिए जो आफ नहीं है इस्वत है ना आप यह कि ये सच है के नहीं है ये बता ही आप देखिए महाराश में ला एंड आडर की सिग्वेशन खराब होना है जिस हुए खराब है लेकिन कांसिजिशनल असाइटी जो गवर्नर की है वो बाइच के कह रहा है कि अमेरियन्सी लाइग है मैं आजमल खान मैं आपसे यह नहीं समझ रहा हूं मैं आपसे यह नहीं पूछ रहा कि बतौर समिधानिक पत्पे बैठके उनकी टिपड़ी कितनी जायज है मैं आपसे यह कह रहा हूं कि जो उन्होंने अपने इस स्टेट्मेंट में कहा क्या आप भी वही मानते हैं बीजेपी की परिवर्तन यात्रा जगदीब धनकर साब की स्टेट्मेंट यह सारी चीजें किस और इशारा करती हैं क्या वाकई बीजेपी आगे बढ़कर अब कोई मौका कम से कम टीमसी को नहीं देना चाहती कि उनकी घेराबंदिक वो कर पाए बंगाल की सियासत जो है वो यह जो अपराद और यह सारी चीजों की बात हो रही है कि राजनीती खिंसाब बढ़ गई है हमें थोड़ा पीछे जाना पड़ेगा और हमें यह देखना पड़ेगा ममताब एनरजी जब विपक्ष में थी तो गोपाल कृष्ण गांधी राज प्रतिनिदी मंडल लेके जाती थी उन्हें लिस्ट देती थी और वो सरकार को केंद्र सरकार को वह अपटी रिपोर्ट सौपते थे कि वहां राजनीतिक हिंसा की इस्तिति क्या है भाजपा उसी फूट्प्रिंट को फॉलो कर रही है और मानिये राजेपाल महोदे के पास गर्याय के प्रतिनिदी मंडल के दो फह सब्सक्राइब करें जाए अभी मघुल यहि Apa जो आरोप लग रहे हैं वह सीधे मीडिया से बाद कर रहे और मीडिया को बता रहे हैं कि हालात कि खराब है तो सीरे अरोप लग जा रहा है कि प्रवक्ता की हिसाब से काम कर रहे हैं जबकि पिछले जो राजेपाल थे वो अपने समधानिक उनकी जो प्रोटोकॉल है उस हिसाब से वो केंद्र सरकार को रिपोर्ट देते थे केंद्रिये टीम जाती थी और वो मुद्दा हाइलाइट होता था दरसल कॉमन फैक्टर ये है कि मुद्दा जो राज़नितीख जिंसा का हाइलाइट करने का है उस पर भाजपा चल रही है और उसको लगता है कि ममता बनर जी पर हम ये गेन कर सकते हैं त्रेमिल कॉंग्रेस पर गेन करिए राजनितीख किंसा के मुद्दे को लेकिन यह देखना पढ़ेगा कि वहां रा बासकर घोश मैं उम्मीद करता हूँ मेरे आवाज आप तक पहुचेगी बासकर जी असल मैं यही समझने की कोशिश कर रहा था कि जिस और गवर्नर साब इशारा कर रहे हैं वही कमवेश बाते भारती जनता पार्टी भी कहती है क्या दोनों बाते एक ही जैसी है और इन दोनो से एक बार फिर दूख करते हैं सौमित असल में देखिए जमीनी इस्तर पर और मांसिक तौर पर यह दोनों इस्तर पर बीजेपी आपको घेरने की कोशिश कर रही है जमीनी इस्तर पर आप तब दिखाई देंगे जब मांसिक इस तर पर आप दुरुस्त तो पाएंगे ले माना जाए कि कम से कम सैकलोजिकल ही तो बीचेपी ने आपको अपने जद में ले लिया है अगर लोगसाब चुराओं में बीजेपी ने जो कहा उसे के हिसाब से परफॉर्म किया कि नहीं किया उतनी सीटे उसके आसपास लेके आए कि नहीं लेके आई ये भी तो आप ध्यान रखेंगे ना अगर अगर आप ओली एक्शन और लोगसाब प्रे लेक्शन ये ढो और एकिस नाहीं अख़फुराओं इलेक्शन Спास अ जारी देश में अगर रफिचेंगे बाती जनप पाती में लोगसाब और लेक्शन में जितनों अच्छाब प्रकाउं कि ऐ है ररेक्षें में चाहे티 विहार हो चाहे वो देली हो चाहे वो हरियन हो I am talking about 2019 election 2019 election वी समय में इस इस state में including Maharashtra also इस state में भार्ती जन्पापार्टी ने बहुत अच्छा रेजल्स किया था उसी state में जब 2019 election के बाद जब उस state में असेंब्ली election हुआ है उस एसेंब्ली election में जो लोकल पार्टी है चाहे वो आप हो चाहे यापर आजएडी हो चाहे यापर शिफ्टे ना हो या एंसीपी हो जो भी हो तो धरकन मुक्ति मोट्चा हो धरकन में भी धरकन में भी आप देख सकते हो हमारी परोशी state है वहाँ पर भी overall जो अमिस्टाजी ने वहाँ पर भी ऐसे रैली किया है वहाँ पर भी जाके कहा है हम इतना सीफ लेके रहेंगे हम यहापड़ अब सरकार बनाने जा रहे है हमारा सरकर तो बनेगा बाश्वार के सरकर बनेगा लेकिन assembly election में आशा पनेट चुगा है सोमेद आपको ऐसा क्यों लगता है कि बंगाल की जनता BJP के वादो पर यकीन नहीं करेगी आपके बड़े बड़े जो तुर्रम खान लोग थे वो तो छोड़के चले गए उनको तो आप पर यकीन नहीं रहा और आप कहरें बंगाल की जनता यकीन नहीं करेगी आप उनको तो रोक नहीं पाए बड़े बड़े नाम जो आपको छोड़के चले गए उनको छोड़के वो जान गए ना कि 10 साल में आपको कुछ नहीं किया पहले जो सवार पूचे है उसके जवाब में देना जाता हूँ पहले तो यह है कि परशी मंगाल भारत का एक टेट है तो भारत की जनता को जो जो वादा किया गया था 2014 चा इलेक्शन में और 2019 चा इलेक्शन में कोई भी वादा पुरा नहीं हुआ है ना तो देश की दोक्रट नौक्री हुआ है हर साल में ना तो किसी का अकाउंटर ला जवाब है जब मैं यह पूचता हूँ आपसे कि लोकसभा में बीजेपी ने अच्छा परफॉर्म किया वो विधान सभा में क्यों नहीं करेगी तब आप कहते हैं कि लोकसभा और विधान सभा दोनों अलग अलग है और अगर आप बीजेपी को घेरते हैं तो फिर लोकसभा में किया कर बादे पूचते हैं जवाब आप देंगे दस साल आप रहे सर दस साल आप रहे बंगाल पे बंगाल के लोगों के परिशानी आप से हुई है, आप देंगे जवाब, आप जवाब देंगे प्रदेश की जनता को, कि आखिर दस साल में आपने क्या किया, बीजेपी अकाउंटेबल नहीं है अभी, इग्जाक्ली, इग्जाक्ली, ये डीबेट शुर होनी की पहले जो बात मैंने कहा है, बंगाल की जनता की लिए बंगाल की हार एक बच्ची है जो इस टेट का उसे कुल स्टूडेंट पर उसे सोबुचाथी का साइकल मिलता है, पाओ का जूट मिलता है, हमारे शास्तोषाथ से लेकर आप में सुन रहा है हमारा होम मिनिस्टर जी शायद उनके बस डेटा नहीं है तेंचल गवर्शमेंट का डेटा में कहना चाहता हूं मन जेगा में बस्षी मंगल नंबर वान है हान उत्पादम में सोमें नंबर वान है क्या तो Myत में 2019 में आपने कौन से निवेश किए हैं इसका डेटा साचा क्यों नहीं किया गया गवर्णर सा़म beiden हमेनी जब डेटा मांगा तो डेटा स्यर क्यों नहीं किया गया प्रदेश में कौन से इंवेस्टमेंट पिये कौन से निवेश किये इसका डेटा चेर क्यों किया गया पर देटा को डिपल्लप्मेंट को कहना कर तो और को सबढ जाता हूं जो इस विदि जंगाश्ट में ऑल आग्टेटों वोट टन आकानश्ट प्रज़ेक्स दिया गया है उसमें इंवेस्मेंट हुआ है इसमें इनिवर्सिटीटी इसमें निव मेडिकल कॉलेग्स प्रणना चाहिए उसको पढ़ना आप बीजेपी से डरते हैं कि नहीं डरते हैं तो फिर बीजेपी किसान सम्मान निधी क्यों नहीं आपने किसानों को किसानों को क्यों नहीं दिया आपने किसानों के फेवर में अबर कोई चीज जा रही है उनको पैसा मिल रहा है लाब हो रहा है तो क्यों नहीं जाने देंगे किसानों के लिए उसमें भाग चाशी के लिए कितना स्वाइथा दिया जाता है यह जो बीजेदी का प्रभक्ता है यह जो कौन्वार मिनिस्टर है जो आप भी कह रहे हैं खिसान नीजी की बारे में यह भी कहिए खिसान नीजी प्रकॉलतों में जो भाग चाशी है जो छोटे चाशी है तो है जो इसको तीन हजार रुपए दिया जाता है हर साल में तच्छी मंगल की तरफ से उसके लेकर क्या बात है ठीक है ठीक है आप मेरे साथ रहिए मेजर मोहमद अली शाह भी मेरे साथ जुड़े वे हैं जी देखे, अबी ही दो झाः मागाता हूु, अभी दो रे पैरे पुदर मंतोरी जीने बोला है के ये लेप्स का पुनरजर्णम है, उनोर ने ही पुला है और आपके ही चैनल रफुला है, जी क्या है, इस ता बौल रहा है मैं तो बोलों कम्स कम वो पुदर जनम तो मानते हैं, लेट का, कुछ भी हो, आप तो कोई कहते हैं कि आप लेट कहीं नहीं हो, गायब हो गया, इसक्ता में नहीं हो, ये हो गया, कहीं नहीं, दिख नहीं रहे, खामुची से काम कर रहे हैं, किसा अंगर नहीं आ रहे हैं, अज पुरहें वोने की बात पुला है पुला है लेंगो नियूद का बादा है यह अर बंगोल में क्या होने वारा है वो तब जानते हैं सबको दिख रहा है जिवार पे राइटिंग क्या होने वाला है और यह वकDid बताएगा और जो भी आप हर तरह के अब हर कोई जोड़ लगा र हैं अगर ममता बैंजी खुद बीजेटी को जॉइन कर लेती हैं उनको ताजुम नहीं होएगा और वही देखें अमिर्शा ने वही दिया दिया के वह ममता बैंजी से आखिर में जैस इलाम कहल वाएंगे जिस नारे से उनको चिड़ मचती है मतलब क्या मेजर बैंजी मुझे यह बताइए सर आपके टागेट पर कौन है सर आप किसे कॉम्पूटिटर मान रहें बीजेपी को या टीमसी को नहीं मैं आपको पहले भी बोल चुका हूं कि हमें हमारी कोई भी नहीं है ना बीजेपी ना टीमसी मैं क्या होने बाला है अभी देखें औरेशी की पार्टी मुझे यह समझ में नहीं आता देखें बीजेपी के पास बताने के लिए केंद्र से लेके आगे तक बहुत सारी चीजें है टीमसी के पास 10 साल का रिकॉर्ड है आप किस बिना पे कोशिश कर रहे हैं कि आपको फुटेज मिलेगा सर प्रदेश में आप यह बताईए प्रध कि अबनी उखें कोंटेर मुझे आपको रभडारी की जे वे लिद्ध आपो इस बिल्सकुँ नहीं कि अभिडाए आपने काम पिए आपी Ayam के कि आंप फिजा करता दाए मुझे पांच काम बता का आप पांच काम बता पांच आइए चले तीन काम बतादीजेए तिन नहीं और लोग जनता ये काम देख रही है, उनको मालूम है कौन काम कर रहा है, और ये स्काफ लिखता है, और बिंगॉल के लोगों को इतना तो मालूम है, कि दिपलब देव जी साफ के रहा है, जो वरत रिप्रा में, कि वो सोच समझ के किसको रिवोट देंगे इसमार वो, अभी अपरेल माई में और त्यारी देखे अभी चे शुरू है, जो कि बड़ी अच्छी बात है, और हर कोई जोर लगा रहा है, लेकिन हला कर रहे है, नहीं हला हो रहा है, अब आप देखिए जो खामोशी ने काम होई है, आप माने या ना माने, यह आपकी मजबूरी हो सकता है, आप समझें हैं, सब दो-दो कौंपूरी टीटर हैं, बीजेपी भी है, टीमसी भी है, सर कहां जाएंगे आप, और आपका रिकॉर्ड कुछ है नहीं बताने के लिए लोगों को, आप समझ रहे हैं इस बात को, मजबूरी आपकी भी है, सफाया कर दिया टीमसी ने, आपका मुورह तरीके से मैं वहाँ जाना इनी चाहता हूँ उस मसले पर जाना ही नी चला दका कुतना वड़ा राच था कितना बड़ा काRKाल था सर ता कृतर ब्लेकों आपको टीमसे ने से और आप तो B장이 सामने आ गए है ठीक है आप तुर मेरे साथ रहcker ऑफमे बली साब ने कहा और वही बीजेपी कहती है क्या दोनों की बाते प्रदेश के लिए कोई खास मेसिज देरे की कोशिश कर रही है क्या माल लिया जाए कि समिधानिक पत्पे बैटते हुए गवर्णर साब भी बीजेपी की बैटिंग कर रहे है नहीं नहीं वह बिलकुल सही कि बंग अब सोचिए जिन दाहरे बीजेपी का कारे कर्शा को मारा मारे जा रहे हैं उनके लिए अगर कोई कंप्लेंट किया जाता है पुलिस में तो पुलिस देखती नहीं जेखता ही नहीं यह क्या हो रहा है क्या नहीं मतलब अरग जटता अब बोल सकते हैं बहुत खराब हालत है मैडम एक बात है ना अगर गवरनर्स आपको इतने ही खराब हालात लग रहे हैं तो वो सेंटर को रिपोर्ट कर दे मीडिया में इस तरह की स्टेटमेंट थोड़ा अजीब लगता कि नहीं लगता मैं मैं तो फिर आप एक्शन ले लिजिए आपने क्या एक्शन लिया फिर अरे अक्शन तो बोला जा रहा है वो तो कर रहे हैं लग अगिनर बताएगे उसके बढ़े बड़े अक्शन बता दिजिए यह बहुत ज्ञादा बोल रहे हैं लेकिन उप कंने काम करने दिया तब ना गरणर को वह तो पावर शुमिच है वह जितना करेंगे उसरा ही कर रह हैं लेकिन वहां का स्टेट मिशनरी बिल्कुल पुलिस तो बिल्कुल ठप है और यह भी अनिस्टेटिंग यहां से भी बहुत खराब है मतलब आजकल खराब सीथी बहुत चल रही है ठीक है इलेक्शन सामने है और भी ज्यादा यह बिल्कुल प्रिंट के अलावा आपका ब्लूप्रिंट क्या होगा इस में बात करूँगा आप मेरे साथ रहीएगा तो लोकतंदर आप देख रहे हैं लोकतंदर में आज हम बात कर करते हैं स्पेसिफिक सर मत्वा संग्ठन का गड़ है और इस लिहाद से इस समुदाय के लिहाद से कितनी इंपॉर्टेंट परिवर्तन रैली हो जाती है अमिर्शा की आज वो बहुत उसका असर पड़ेगा लग बग 30 32 सीटों पर तो सीधा असर पड़ेगा मत्वा संप्रदाय का और मत्वा संप्रदाय का जो मुद्दा है वो देखना चाहिए वो लोग जो है 1975 के बाद जो माइग्रेशन हुआ है बंगलादेश से हिंदू का 1975 में बंगलादेश हुआ था और सेक मुझीद के मारे जाने के बाद वो शाहिद वर्ष जो है थोड़ा इदर उदर होगा उसके बाद जो माइग्रेशन हुआ हिंदू पॉबलेशन वो मैक्सिमम वो लोग है मतुआ वाले वो वर्षों से मांग कर रहे हैं कि उन्हें जो है नागरिक्ता नाग देंगे उसके लिए वो वह जो वर्ग है वो जो बीस लाग तो सीदे सीदे हैं उसके लेकिन उनका असर जो है वो जो तीस पैंतिस सीटों पर है तीस बतीस सीटों पर वो अच्छा खासा प्रभाव डालेगा बीजेपी सीदे का रही है बीजेपी वहां सीए जो इनका है उ वो इस मुद्दे को लेकर के काफी दोड़ भाग भी कर रहे हैं और उसका असर भी है हाना कि मत्वा में भी एक वर्ग वैसा है जो यह कह रहा है कि नहीं यह सीए आगे चल करके हमको सपोर्ट नहीं करना चाहिए वो हम दूसरे तरीके से इसको हासिल कर लेंगे लेकिन अभी जो है यह ठाकुर्णगर की रैली का असर दिख रहा है सामें तो आपके बड़ा इंपक्ट इस रैली के जरी पश्ची मंगाल में पढ़तावा दिखाई देता है कई सीटों पर इसका सीथा असर है अनुश्री मुखर जी मेरे साथ हैं भारती जिनलता पार्टी से अनुश् किसान उन किसानों को देखकर आपके वादों पर यकीन कैसे कर लेंगे दिली में जो हो रहा है वो किसान नहीं है दूरू बाते आप एक लाइन में बोल रही है यह लोग दीज के अगनी हैं जो अभी किसान का कुछ फाइदा नहीं पहुचाना चाहते हैं इसी के लिए यह लोग बैठे हुए हैं मैं बंगाल के किसान आप पर यकिन क्यों करें मुझे यह बता दिजिए बंगाल के किसान आप पर यकिन क्यों करें कि सम्मान मीधी के लिए जो पैसा था वो कहा है कि सम्मान मीधी कहां मिला तब जब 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 में दिया जा रहा है लेकिन बंगाल में नहीं मिल रहा है बंगाल में जो भी हमारे प्रज़ान मंसी कुछ भी कि चला रहे हैं बंगाल में अपना नाम करके कुछला दे रहे हैं आधा लोगो को दे रहे हैं अपने पाटी के लोगो को दे रहे हैं और दूसरे को अगर वो पाटी लाइन ना फोलो किया जाए तो उनको नहीं दे रहे है अरुष्री जी जब आप कहते हैं कि हम देखिए हमें 5 साल दीजिए हम सोनार बंगला कर देंगे मैडम वो कौन सी मैजिकल स्टिक है वो जादू की कौन सी छड़ी है जो 10 साल में टीमसी नहीं कर पाई आप 5 साल में करके दिखा देंगे ये भी लोगों को समझा रहा होगा असल में इसका मेकैनिजम क्या है कैसे मैडम मैडम ये योजना है मुझे गिना रही है ये तो सेंटर की योजना है मैडम ये तो सेंटर की योजना है पूरे देश को मिल रही है तो बंगाल के लिए खास क्या होगा कैसे दिनेंगे रोजगार क्लब में बैठे हुआ है पैसा मिल रहा है चुक्चा बैठे हुआ है कोई काम ने में कुछ नहीं कोई इंडस्टी नहीं अगर बीजेपी आती है तो अभी आप पूरी तरह से मुतमईन नहीं है अगर के साथ चल रही है ना आप पूछ रहें ना उतीले में ऐसे आंसर देए तो आप यह आएंगे तो आप तो करेंगे आप तो कहरें एक अगर बीजेपी आती है अगर मैं अगर तो कोश्रमाग लगा देता है ने ने करेक्ट कर लिजिये और आम से बोलिए ने दुरुस्त कर लिजिए ना बीजेपी आती है जहां जहां आई है तो यहां तो आ रहा है आप देखिए आज का जो मीटिंग था अमिश्चा जी का हमारे मुन मुनिस्ते तो परिवस्तन चाहते हैं परिवस्तन के और भी बाते कर रही हैं भीड किसी सफलता की गैरंटी है क्या आप यह बता दीजिए भीड लोगों से पूछे हैं लोग ठक चुके हैं लोग अगर चाहते हैं मान भी लिया जाए तो बदलाव के बाद वह आपी को चाहते हैं यह कैसे पता एम इंब लाइन में लगी है वाम दल भी लगे हुए अब तो ओसी की पार्टी भी आ रही है मैंदो वह भी तो विकल पो सकत हैं आप इतने confidence में क्यों आ जाती है कि अगर ट्यमसी नहीं तो बीज़ेपी देखे दूशी एक सेंट्रल पार्टी है वो लोग देख चुके हैं कि इतना अथ्छा काम करें जहां जहां बीज़ेपी है वहाँ वहाँ वह स्केट बहुत अच्छा कर रहे हैं तो अभी बंग आप देख रहे हैं ना बीजेपी तो फुल मूड में है फुल कॉंफिडेंस में कि हमने तो आना ही है बोरिया बीस तरह बादने का समय आगे टी-मसी का बीजेपी के हिसाब से सुमित ओडिबल हूँ बोलिये तो मैं यह समार पूछना चाहता हूँ मोदी तो चेंटल का पढाय मंदी है अमारे जेश का और दोगोल इंजीन शौटकार यह एक बीजेपी का शब्द है यह इसकते रहते कि दोगोल इंजीन शौटकार है सुमित एक बात ठंडे दिमाग से बताइए आप बीजेपी की असफलताओं से चुनाओं जीतेंगे अपने किये कामों से जीतेंगे हद हो रही है एकांटबल आप हैं एंटे एकंबेंसी आपके खिलाफ काम करेगी बीजेपी के खिलाफ नहीं बीजेपी की असफलताओं गिराएंगे तो मुश्किल हो जाएगी आप अपनी उप्रद्दियां बताइए न मुझे मत प्रदेश में क्या हुआ उतराखन में वह छोड़ दी है कोन सी स्टेट में क्या हो रहा है कोन सी ज़धा पर बीजेपी का सरकार बनने की बाद वहां पर कितने लोगों को खून हुआ है कितने इंड़स्टी हुआ है सब खुछ दील और दिमाग में रखने की बाद ही बोड़ागा और इसी की साथ आप बश्चिन मंगाल के रिप ऑख्षा राजनीति खत्याएं हुई 54 राजनीति खत्याओं में से अकेले बंगाल में 12 राजनीति खत्याएं हुई है यह से एंसी आर्भी की रिपोर्ट बताती है आप दूसरे प्रदेश को घेर रहें बीजेपी को वहां से घेर रहें अपनी चीजें दुरुस करिए पूरी देश में एक हिंसा का बताबरन क्रेट किया गया है चापर भाई भाई को माल रहा है धरम की नाम पे किसी को माल रहे हैं तरकों के साथ बात नहीं करते हैं आप ऐसे लिखने लग जाते हैं निबंद नहीं लिखना है मुझे यह बताना है कि असल में आपके पास क्या है आपके पास क्या है निबंद नहीं होगी ना कुछ न्यूटरली समझते हैं दीपक रस्तोगी मेरे साथ हैं दीपक जी असल में भारती जनता पार्टी के बड़े नेताओं का पस्ष्य मंगाल में दोरा क्या टीमसी के लिए एक बहुत बड़ा चैलेंज जिससे टीम से मानने को तयार नहीं है यह मान भी रही है तो बताने रही है और उनकी टीम के लोग जिस तरह से यात्राइं कर रहे हैं और एक दम ग्राउंड लेवल पर जा रहे हैं आज भी आज भी मताब अनर्जी ने कई जगा यात्रा किया और कई लोगों की मीटिंग्स ली हैं कई बाते कहीं हैं तो वो तो मान रहे हैं मैं इस पर आना चाहूंगा यह जो क्राइम वाला जो मुद्दा है इसको इसको दूसरे थोड़ा सा और हमको गंभीर हो करके देखना पड़ेगा बंगाल में राजनीतिक हिंसा क्यों होती है यह राजनीतिक हिंसा इसलिए होती है कि वहां माल लीजिए कि एक शेत्र विसेस है दस गाउं है उस दस गाउं को हमको वोट बैंक बनाना है उसको कहते हैं इलाका दखल या ग्राम दखल वहां का कोई भी नेता उसके मूँसे यह सब्दों सुनने को मिलेगा और अगी सरकार इस पर काम नहीं करते ही कारण यह है कि राजनीतिक दलों को यह पनी जड़ बनाने में मदद मिलती है वही गुट जो हैं वही शारे मदद करते हैं जो हथियार बंद दस्ते होते हैं उनको जिस पार्टी ने पैसा दे दिया उसके लिए काम करते हैं वह दस को खतम करने की परंपरा शुरू हुई जो ममता बनर जी ने भी जारी रखी विपक्ष को अपने या तो या तो हमारी पार्टी में शामिल हो जाओ और नहीं तो इसके बाद जो तो वह ग्राम दखल की लड़ाई में ही हिंसा होती है यह कानून बेवस्था का भी मुद्दा है यह राजनीतिक समझ का भी मुद्दा है कि राजनीतिक दलों को भी इस पर विचार करना चाहिए कि हम सिर्फ किस तरह से स्वक्ष तरीके से चुनाओ लड़े हैं हिंसा कम करके और हम जनता के बीच जाएं सीधे तो पर तो सरी जो ग्राम दखल और इलाका दखल की बात आप प्राही लिखाई में अगर उनके बीच का एक लड़का पढ़ लिग दिया तो वह बाहर निकल गया कमाने दवाने के लिए या शहर में चला गया बंगाल कहीं शहर में वह गाउं में बहुत ज्यादा सक्रिय नहीं क्योंकि उसे अपना घर चलाना है तो वह अगर उनके में भी रहता है कई लाइको में बीहर में Vanity क का दथी है अपनी जान की सुरक्षा करो चलो इसको बोटर काम खतम करो करो एक ट्रेंड रैट से बूसरेता सब्सक्राइए बूट रहा फीट अगर देता हैं कि खड़े हो का जांएंगे और जो genuine voters हैं वो नहीं पहुँच पाएंगे वो वामर्चा के समय में भी है अब हालाती है कि कई जगह पर जहां कि BJP भी आ गई है वहाँ भी इस तरह के आरोप दिख रहे हैं त्रेनुमल पर भी आरोप लग रहे हैं आरोप सारी पार्टियों पर लग रहे हैं अब यह है कि सारी पार्टियों इस पर विचार करें कि भाई कैसे हम साबसुतरे चुनाओ की गारंटी दे अकेले राज़पाल वहाँ बोलते रहें या राज़पाल रिपोर्ट भेजते रहें या केंदर सरकार डंडे चलाती रहें उससे नहीं होगा अस्थानी अस्थापल जी के अजमल खान भी हमारे साथ है ए आई एमाइम से अजमल खान साब असल में बाक्षिम बंगाल में जब बात करते हैं तो क्या यह पूरी लडाई जो राजनेतिक तोर पर हम समझ और देख रहे हैं जिसके पहले वहां लेक्ट और काहेस की गवर्मेंट रह चुकी है यह राजनी की तोर पर जो पाडिया आती है जन्ता उनके बीश से टेह करती है इस वक्त ऐसा लग रहा है कि वहां तीम्सी वर्शेस बीएटी है आता मैसूस हो रहा है क्योंकि बहुत जहां के सारे वीजर कर रहे हैं और टीम्सी की सरकार के ऊपर आप देखा गवर्नर तक रिजाब लगा रहे हैं लेकिर ऐसा नहीं है जिसके बाद के नहीं को पाड़ किया रहे हैं जन्ता ते चरेगी ना कि क्या होता है वह हम लोग भी है और पाड़ की बाद तो ऐसा नहीं है अच्छा आप क्या बताएंगे आप पस्छी मंगाल की जन्ता को क्या बताएंगे आप कौन और आप क्या करेंगे क्या बताएंगे आप हमारी सरकार कही नहीं थी तमाम कमीशन की रिपोर्ट आई आप असल में सिर्वोटी तो काटेते हैं सरकार कहां बन पाएगी अगर हम उट काटेंगे नहीं तो मिलेगा कैसे पीजेटी ने समाम हिंदू आप कुछ वोटी तो काट पाएंगे हैं सवाल घृत करो नोस एंदू जीत जाते हैं ऑसको दूरी तो ता आन। वेलें तो हमके आपकी नग्रा ममारी अजाब ज़ना रहां हैं पाट को हम आएग्टल लर्चार लेया रहे हैं कि और तो थोड़ी करने हैं आपका वहां पर कोई पुराना रिकॉर्ड नहीं ऐसी कोई और स्टेट पे आपकी गॉवर्मेंट चल रही हो ऐसा भी नहीं और आप समझाएंगे क्या मुझे यह बता दीजिए आएसे दो मुद्धे बता दीजिए बस जो पर पस्चिप मंगाल की जनत है आप रिक कर रहे हैं और जो अलब प्रदेश पे लगा रहे हैं और उसकी हालत को दे कर लगा रहे हैं यही तो बीज़ेपी के पास वोटना हैं जाके आप पे क्यों आ जाए प्रदेश की सित्थी के मद्दे नजर BJP को कितना बड़ा प्लेयर आप समझ रहे हैं सर इस वक्त आप तो हैं बड़े हैं मानगे मैं आप बोलेंगे हम बड़े लेकिन आपसे बड़े बीजेपी को कितना समझ रहे हैं अगर बंगॉल को सेंट्रल गर्वर्मेंट का तरहों को मिलता है इसमें खराबी नहीं है हां के लोगों ने उनकी बात पानी और जी हम बड़ा प्लेयर है मैं कहरा हूं हम लोग आपने अभी कुछ नहीं था सबाता है मैंसे के लैस्नी क्या क्या किता हैं दो पिन काम गिरा दी एक रुपे पर किलोग अभी दिका गयादा है तो पॉइंटिको क्रोड लोग के लिए ले फ्रंक जवर्मेंट से जो बनेफिट जो केवल बीपिल ने भी एपिल ने भी एपिल ने भी एपिल क्यादा है याराफ लाग सथा ही हजार एक्टर लैंड इसमीन दिस्रिबूट क यह तो बाते बीथ गई यह बाते तो बीथ गई सर नहीं सुनेंगे सर नया रागल आपिए नया रागल आपिए सर सॉफ्टेयर अपडेट करिए कुरानी बातों से कुछ नहीं होगा आप पूरे देश में कोई एक मेडिकल दॉक्टर आप पूरे देश में ऐसा डॉक्टर बिखा दीए जिसने क्रोना पॉस्टिव थी को ने के बाद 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 लोगों को भी कर रहा हो और चार बार आप एग अच्छा ठीक है ठीक है मेजर मौमद अली शाह आप सिर्फ एक डॉक्टर के काम को गिना रहे हैं और बीजेपी के पास तो आयुश्मान योजना है सर लाको लाक बीमा योजना दे रहे हैं ये मिफ्टिलाज दे रहे हैं आप एक डॉक्टर का कमपरिजन कर रहें सर तुनात्मक कर संथा पॉक्टम शाभ दिजेपार मौर्स प्रत हन में ये व्किल दिगए बेद लीज भॉक्टर अन रहे हैं टॉक्टर ऑट दुर्टिर्ट वं है घ्युटि नग्टर दिए टॉक्टर उख सर पट्व्टर अंट्यू कैटू कयं दो जिकल्डज आ तो परसु सब्स्ति बावजूद आपको नकार दिया गया सर आप बदल दिये गए आप बदली हुए बातों को फिर से दोराएंगे फिर उसी पाएंगे नया कुछ है नहीं चलिए सर ठीक है आप रहें मेरे साथ है सौमित तो इस डिबेट के इसाफ से लगता है कि बीजेपी तो है ही है बाकी प् आमदल हो जाहिए ए एैम एभाई एमो ओट के हमारी आकर देना चाहता हूं कि आक बर लेजिए चाहिए और जो पर जो प्शी मंगल बेहें को लेट सोड़ वे थोला बढ़के और सुनने की बार यह भागजे़ आज भी आप्शी मंगल देना थीपिबार चाहें में हर साल का पॉलिटिक्स करके यह पर हमारा जो कॉर्मो शोष्व की पिसाद उसके पूरत के पूरे सब्ता नात कर दिया तर लिया तो लिए परी चेक आ वह के लिए पहर की लिए पंगला बॉंट नाव लाना रहुं नहीं होगा फंगला जनता बॉंट नहीं कुछ नहीं आपने कहा है आपने कहा है आपने कहा है तो मैं आपको कहना चाहता हूँ पर्षी मंगाल में 10 करोर जन्ता के लिए मम्ता गेनाटी ने शास्तो शाथी लिया है ठीक बीजेपी से अनुष्री जी हमारे साथ है अनुष्री जी चलते चलते आखरी कॉमेंट आपी का मैडम यह बंगाल की रड़ पे कैसे जीत होगी क्योंकि सामने जो प्लेयर है वो भी कुछ खाम नहीं है क्या ओवर कॉंफिडेंस तो नहीं हो गया बीजेपी को आती उत्स कि आनं की अपना नाम से आले बढ़ा है गुवरनर साब यह आप भी काम कर रहे हैं से मैं ऐसे समझू हमारे प्रायम निस्टर इसमा किये कम किये हैं आने के बास हम लोग बंगाल humor मत्ता बंगाल भी आप प्यम-मोदी के कंदे से जीतें जीते जीते कोई और बड़ा चाहर वहां के लिए है क्या अकाउंट में तो लोग देखे चुके हैं दर साल में क्या हुआ है कुछ अच्छाई हुआ है कुछ बोलने का कुछ नहीं है आपको भी तो केंदर में पिछले कई सालों से देख रहे हैं मैडम उसका भी खाय में अज़ा उठाना पड़ेगा क्या देखने के लिए तो पश्रे मंगाल की सियासत हर देन बहुत रोचक होती जा रही है और रोचक होने के साथ-साथ एक बड़ा चैलेंज भी है क्या टी-मसी के लिए इस पर भी आने वाले समय पे नज़र रहेगी फिरहाल बीजेपी की परिवर्तन यात्रा जा रही है और य